Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज की मार्केट देखेंगे तो आज काफ़ी दिनों बाद मार्केट रेंज में दिखी एंड ज़्यादा trades के मौके नहीं थे। जो सेटअप भी हमने डिस्कस किया था उसके अकॉर्डिंग भी बहुत ज़्यादा trades नहीं थे एंड अच्छा हुआ होगा अगर आपने trades नहीं किए होंगे, क्योंकि रेंज बाउंड डे में ऑप्शन बायर्स के लिए प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल होता है। डिटेल में एक बार इंटरडे अगर मार्केट देखे, देखो bank nifty की एक्सपायरी थी, हमने कहा था 51,300 एक अच्छा एंट्री पॉइंट होगा, इसके अबव है मार्केट तो बुलिश है, मार्केट में बाउंस बैक और रैली आएगी, ये हमने डिस्कस किया था। लेकिन एंट्री हमेशा लेवल के आसपास मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पूरे दिन में अगर कभी हम लेवल के आसपास आए ना तो यहाँ आए हैं 51,335 का ऑलमोस्ट यहाँ पे डे लो लगा था और यहाँ से रैली ज़रूर है, लेकिन पूरा दिन देखो ना मार्केट मूव्स कहाँ है। ऑप्शन बायर्स को मूव्स चाहिए होते हैं और मूव्स तब आते हैं जब मार्केट लेवल पे आके कुछ रिएक्ट करे। तो आज trades के मौके नहीं थे, मार्केट रेंज में थी, दोनों साइड मूव्स आए हैं। हाँ, लेवल के आसपास आ जाते तो यहाँ से बहुत अच्छा एंट्री पॉइंट था, यहाँ से आप बाउंस बिल्कुल प्ले कर सकते थे। अदरवाइज देखेंगे मार्केट में कुछ ज़्यादा हो नहीं रहा। bank nifty में सिमिलर कहानी थी, Nifty में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। Nifty में भी देखिए ऑलमोस्ट सिमिलर कहानी है, मार्केट में मूव्स कहाँ है देख लो। पूरा दिन Nifty में भी मार्केट रेंज में ही थी, ऑलमोस्ट 50-60 पॉइंट्स की रेंज में Nifty ने आज पूरा दिन टाइम स्पेंड किया है। तो आज trades के मौके नहीं थे। Nifty में हमारा अच्छा एंट्री पॉइंट था 24,820, इसके आसपास मार्केट आई नहीं तो हमें trades बनाने का मौका मिला नहीं। और अच्छा ही हुआ होगा अगर आपने trades नहीं बनाए होंगे, क्योंकि प्रीमियम डिके ही देखने को मिला है। सो आज के पूरे दिन Nifty bank nifty में trades के मौके नहीं थे, मार्केट रेंज में ही थी। लेकिन आज का दिन हो चुका है, कल क्या करना है वो डायरेक्टली डिस्कस कर लेते हैं। पहले Nifty की बात करते हैं। देखो फिर से हम कहाँ आ चुके हैं, ऑलमोस्ट 25,000 के आसपास। ये एक बहुत ही मेजर लेवल है, दो दिन से मैं आपको समझा रहा हूँ, साइकोलॉजिकल नंबर है। बहुत सारे लोगों ने यहाँ ऑर्डर्स भी लगाए हुए थे, इसलिए यहाँ से मेजर फॉल भी आया था दो दिन पहले। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। कल भी देखो लोअर साइड 24,820 से अब हम दूर है, ठीक है। पहले ये ट्रेंड डिसाइड कर रहा था, अब हम इस लेवल के नियर बाय है, कल ये लेवल ट्रेंड डिसाइड करेगा। तो आज स्लोली थोड़ी बहुत रैली ज़रूर आई है। तो अगर सच में मार्केट को और रैली करना है कल, तो भाई हमें 25,000 का ब्रेकआउट चाहिए होगा। अगर हम ब्रेकआउट देते हैं 25,000 का कल, तो मार्केट हमारे लिए Nifty में कल बुलिश होगी और मार्केट में रैली आएगी। और सेकंड सिचुएशन भी ध्यान रखनी है कि अगर यहाँ आके मार्केट रेजिस्टेंस फेस करे तो यहाँ से आप रिवर्सल में फॉल के लिए भी ट्रेड बना सकते हैं। दोनों साइड के ट्रेड बन सकते हैं इसी सेम लेवल से। 25,000 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कल के लिए। तो एक चीज़ तो ये है, 25,000 लेवल आपको देखना है। सेकेंडली, जो हम फिफ्टीज़ की स्ट्रैटेजी यूज़ करते हैं नॉर्मल एक्सपायरी में, अगर मान लो मार्केट की ओपनिंग कहीं ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड के आसपास हो रही है तो वही फिफ्टीज़ की स्ट्रैटेजी यूज़ करेंगे। जैसे ओपनिंग होती है ट्वेंटी फोर नाइन ट्वेंटी पे, तो जो नियर बाय फिफ्टीज़ के लेवल होंगे दोनों साइड, लोअर साइड 24,900 होगा, अप साइड 24,950 होगा। जिस डायरेक्शन में मार्केट ब्रेक करेगी उस डायरेक्शन में मूव आएगा। जहां भी ओपनिंग हो नियर बाय का फिफ्टीज़ का लेवल सपोर्ट और रेजिस्टेंस का आपको देखना है, और ओपनिंग के बाद मार्केट किस साइड ब्रेक कर रही है उस डायरेक्शन में ट्रेड बनाना है। लास्ट वीक आपको याद होगा बहुत ही गजब का ट्रेड मिला था इसी स्ट्रैटेजी से। कल के लिए भी सेम स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी है। फिफ्टीज़ के लेवल मार्क करने, देखो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे ओपन करते हैं तो इस लेवल पे देखो मार्केट कैसे रिएक्ट कर रही है, वहाँ से ट्रेड बनेंगे। लेकिन अगर इसके आसपास नहीं है फिर ये स्ट्रैटेजी आपको यूज़ करनी है कि अपसाइड रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रही है मार्केट ओपनिंग के बाद, या लोअर साइड सपोर्ट को जिस साइड ब्रेक करे उस साइड ट्रेंडिंग मूव मार्केट का एक्सपेक्टेड है। ये सिंपल Nifty की कल के लिए स्ट्रैटेजी है, ठीक है। Nifty की बात हो गई, अब bank nifty पे आ जाते हैं कि भाई bank nifty में क्या सेटअप है। बहुत क्लियर है bank nifty, अच्छे ट्रेड्स कहाँ से मिलेंगे, फिफ्टी वन थ्री हंड्रेड के आसपास आएगी मार्केट, यहाँ से बहुत अच्छी एंट्री है। ये लेवल तो काम करता ही है, बार बार हम देख रहे हैं। आज मार्केट इसके आसपास आई नहीं, बहुत ज़्यादा पास नहीं आई, इसलिए ट्रेड का मौका नहीं मिला। लेकिन अगर यहाँ आएगी तो यही लेवल ट्रेंड डिसाइड करेगा, इसे होल्ड करेंगे तो यहीं से बाउंस बैक और रैली, बहुत अच्छे एंट्री पॉइंट बार बार मैंने डिस्कस किया है। ब्रेक करेंगे तो फॉल आएगा। मान लो यहाँ तक आए ना, डायरेक्टली अप मूव करने लगे, फिर वेट करेंगे फिफ्टी वन एट हंड्रेड के अपसाइड ब्रेकआउट का। जब इसका ब्रेकआउट मिलेगा तो फर्दर रैली आएगी मार्केट में, फर्दर मार्केट बुलिश होगी। टारगेट फिफ्टी टू वन हंड्रेड पहला और उसके बाद fifty two four hundred next level और टारगेट होने वाला है। सिंपल सेटअप है। पहली चीज़, या तो फिफ्टी वन थ्री हंड्रेड के आसपास आ जाए bank nifty में मार्केट तो ट्रेंड डिसाइड हो जाएगा। सेकेंडली, अगर नहीं आते डायरेक्टली अप मूव करते हैं तो वेट करेंगे फिफ्टी वन एट हंड्रेड के ब्रेकआउट का, तो फ्रेश रैली आएगी और ये अपसाइड लेवल्स हमारे टारगेट होने वाले हैं। सिंपल क्लियर कल के लिए सेटअप है। होप सारी चीज़ें क्लियर है। वीडियो अच्छा लगे तो क्या करना है, लाइक कर दो, एंड लाइक करने में कंजूसी मत किया करो यार, कर दो लाइक। एंड जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या करना है, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।